मैं आज बनाऊँगी kacche chawal और एक कच्चे आलू का नाश्ता, वो भी बिना तेल का। और ये बहुत ही आसान तरीके से नाश्ता हमारा बनके तैयार हो जाता है। तो ये देखिए, मैंने आधा कटोरी लिया है कच्चे चावल का आटा और उसमें मैंने आधा चम्मच डाल दिया है नमक। नमक इसमें आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। अब इसमें हमें पानी डाल के इसका हमें एक अच्छा सा घोल बना लेना होगा, एकदम अच्छे से। थोड़ा घोल को हमें पतला रखना है। पतला रखने के बाद ये देखिए हमारा घोल जो है बनके तैयार हो गया। इसे हमें 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे, जिससे कि हमारा चावल का आटा है वो अच्छे से फूल जाए। तो ये देखिए मैंने लिया है कच्चा आलू। कच्चे आलू को मैंने अच्छे से छील लिया है और छिलके से वॉश कर लिया है, यानी धो लिया है। तो अब हम लेंगे ग्रेटर। ग्रेटर को हमें बारीक साइड से ग्रेट करना होगा आलू को, एक जहाँ से बिल्कुल बारीक है। तो ये देखिए इस तरीके से हमें ग्रेट करना होगा आलू को। और हाँ गाइज, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, एक लाइक ज़रूर करें। तो ये देखिए हमने आलू को अच्छे से ग्रेट कर लिया है, एकदम देखिए बारीक बारीक जो है लच्छे बन के तैयार हो गए हैं। और ये जो आलू है वो थोड़ा काला हो जाता है जब उनसे छील के या काट के रख देते हैं, ग्रेट कर लेते हैं तो वो काला पड़ जाता है। तो अब इसे हम पानी में डाल के अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब मैं इसे दो से तीन बार पानी से धो लूँगी। और ये नाश्ता बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है और सिर्फ पाँच मिनट में, और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसे हम बस सिर्फ एक आलू और कच्चे चावल के आटे से बनाएंगे। तो ये देखिए मैंने इसे धो लिया है आलू को, और ये देखिए कितने बारीक बारीक लच्छे बनके तैयार हो गए हैं। तो चलिए अब हम उस आटे को देख लेते हैं। ये आटा हमारा जो दस मिनट है, दस मिनट हो गई है, दस मिनट के लिए रखा था। तो अब इसे हम एक से दो बार अच्छे से चला लेंगे, क्योंकि जो पानी है ना वो ऊपर आ जाता है। तो ये देखिए हम इसमें एक चम्मच मैदा डाल देंगे। आप मैदा डालना चाहते हैं तो आप डाल भी सकते हो, नहीं तो आप मैदा को स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के, आपको लगता है टाइट है तो इसमें आप थोड़ा सा पानी डाल के इसे टाइट कर लेंगे। तो अब इसमें हम जो आलू को हमने ग्रेट किया था उन आलू को इसमें डाल देंगे। और आलू डालने के बाद मैंने ये एक प्याज ली है। प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया, यानी बारीक कट कर लिया है। अब इसे प्याज को भी हम इसमें डाल देंगे। अब हमने लिया है आधा टमाटर, इसको मैंने बारीक कट कर लिया है।
टमाटर डाल देंगे और उसके बाद हम डाल देंगे इसमें एक चम्मच ग्रीन चिली यानी हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैंने अच्छे से मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है। तो अब इसे हमें अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। इसका जो हमें एक अच्छा सा पतला घोल तैयार कर लेंगे, क्योंकि हम आज एक नाश्ता बनाने जा रहे हैं। ये बहुत ही अलग और बहुत ही आसान तरीके का नाश्ता है। इस नाश्ते को आप एक बार बना लेंगे ना तो आप बार बार बना के खाएंगे। अब इसमें हम एक पिंच डाल देंगे सूखा हुआ धनिया पाउडर। तो ये देखिए हमने इसमें धनिया पाउडर डाल दिया है। तो हमें इस तरीके का घोल तैयार कर लेना है। चलिए गैस पे हमने तवा रख दिया है और तवे को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। अब इसमें से हमें एक चमचे की सहायता से जो घोल है, हमारा जो बैटर है, उसको इस तरीके से तवे पर डालना है और उसे अच्छे से फैला लेना है। ध्यान रखना होगा ये थोड़ा सा, क्योंकि एक तो चावल का आटा है और हमने जो एक चम्मच मैदा डाली है वो थोड़ा सा हल्का सा वो चिपकता है, तो इसलिए हमें कोई डरने वाली बात नहीं है। तो ये देखिए अच्छे से ऊपर से पक गया है यानी सीख गया है। तो अब इसे हमें जब ये ऊपर से अच्छे से सूखने लगे तो हम इसमें हल्का सा ऑयल डाल देंगे। ब्रश की सहायता से ऑयल को हमें लगाना है। हमें इसमें ज़्यादा ऑयल का यूज बिल्कुल भी नहीं करना, ये बहुत ही कम ऑयल से बनके तैयार हो जाता है। तो देखिए अच्छे से सीख गया है। तो अब इसे चलो सर्व करते हैं। तो इसी सहायता से हम दूसरा बैच भी इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमने दूसरा नाश्ते के लिए दूसरा जो डोसा है उसे भी इस तरीके से बना लेना है। इस साइड से अच्छे से सीख जाएगा तो इस पर भी हम हल्के से इसी ब्रश की सहायता से ऑयल को लगाएंगे। और ये देखिए वो हमने एक साइड से सेक के बनाया था, तो इसे हमें दोनों साइड से सेक के बनाएंगे। ये देखिए हमारा जो नाश्ता है अच्छे से बन के तैयार हो गया है। तो चलिए अब बिल्कुल भी देरी नहीं करते खाने के लिए और एकदम अच्छे से सर्व करते हैं। तो ये देखिए हम इसे टोमेटो केचप के साथ खाएंगे और ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही नरम नाश्ता बनके तैयार हो गया है। चलिए मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। तो आप इस तरीके से बना के खा सकते हैं। और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए हर हर महादेव।